हेलो फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे यूपी पुलिस के प्रीवियस ईयर के पेपर के बारे में। तो आपको जो है डेली यहाँ पे प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है, चाहे वो हिंदी का है चाहे फिर वो जीके का है, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर के पेपर ही आपको कहीं ना कहीं इस पेपर में सिलेक्शन के लिए आ, जो है एक काफ़ी होते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर से प्रश्न रिपीट भी होते हैं और आपको पेपर का पैटर्न भी पता चलता है। तो चलिए हम अपने प्रश्न को शुरू करते हैं। और यहाँ मैंने यूपी पुलिस के नाम से भी जो है प्लेलिस्ट तैयार कर दी है, तो आप सभी वहाँ जाके भी उनको देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, किसी द्रव का घनत्व मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जा सकता है? तो अगर आपको किसी चीज को मापना है, किसी लिक्विड चीज को, तो उसके लिए क्या चीज प्रयोग में की जाती है? तो इसके लिए पाइकोनोमीटर, ठीक है, पाइकोनोमीटर एक ऐसा चीज है जो आपका द्रव यानी कि तरल हो गया, जैसे कि पानी हो गया, कोई लिक्विड और दूध हो गया या कोई अन्य चीज हो गई, उन सभी को नापने के काम आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय विश्वविद्यालय बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय विद्या विहार किस शहर में स्थित है? तो ये जो है लखनऊ में स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय जो है प्रयागराज में ही स्थित है। अब देखिए बरेली, नोएडा, मेरठ कहीं भी नहीं, ये प्रयागराज में ही स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। उत्तराखंड किस वर्ष अस्तित्व में आया था? तो उत्तराखंड जो है एक अलग राज्य जो है यहाँ पर बना था, तो ये कब जो है अस्तित्व में आया था? तो पहले 26 राज्य थे, उत्तराखंड जब अलग हुआ तो 27 राज्य हो गए और आज की डेट में उनतीस राज्य हम कह सकते हैं। चलिए ये कब बना था? तो सन 2000 में, ठीक है, पूरी तिथि मैं लिख देती हूँ, 9 नवंबर सन 2000 में 27वें राज्य के रूप में जो है ये उत्तराखंड बना। अब ये कहाँ से अलग हुआ, कौन से राज्य से अलग हुआ था? तो ये उत्तर प्रदेश से जो है अलग हुआ था, ठीक है। और ये जो है एक पहाड़ी राज्य है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। बरसाने की होली किसके साथ खेली जाती है? तो जो ये बरसाने की होली फेमस है, ये किस चीज के साथ खेली जाती है? टमाटर के साथ, दूध के साथ, पत्थर के साथ या फिर लाठी? तो स्पेशली लाठी, लठमार होली जिसको बोलते हैं, तो ये लाठी से खेली जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में आयोजित कंपली मेला किस समुदाय से संबंधित है? तो ये जो यहाँ पे कंपली है, देखिए कंपली नहीं है, ये कपिल है, ठीक है।
कपिल, कपिल मेला। तो ये जो कपिल मेला है ये जैन समुदाय से संबंधित है और ये मेला हर साल कहाँ मनाया जाता है तो वो भी देख लें, ये फर्रुखाबाद जिले में जो है मनाया जाता है। ठीक है, उत्तर प्रदेश का जो फर्रुखाबाद है वहां पर इसको मनाया जाता है। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश भारत में कथक नृत्य के प्रतिपादक हैं। तो कथक नृत्य के जो प्रतिपादक हैं यानी इसकी शुरुआत करने वाले हैं वो कौन है? तो पंडित बिरजू महाराज ने जो है इसका शुरुआत किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यूपी पुलिस विभाग की चयन प्रक्रिया के चरणों में से एक नहीं है? तो अब इसके लिए क्या-क्या चरण होते हैं तो आप सभी जो है देख सकते हैं, शारीरिक परीक्षण, शैक्षिक योग्यता, आयु पात्रता, भाषा परीक्षण। तो भाषा परीक्षण नहीं होता है, बाकी सारी चीजें जो है इसमें कराई जाती है। आपका शैक्षणिक योग्यता देखा जाता है, आयु कितनी है और शारीरिक परीक्षण भी इसमें करवाया जाता है, लेकिन भाषा परीक्षण जो है वो नहीं होता। नेक्स्ट है, एक पौराणिक कथा के अनुसार दशा दशाश्वमेध घाट पर किए गए दशाश्वमेध यज्ञ के दौरान किस भगवान ने दस घोड़ों की बलि दी थी? तो कौन से भगवान थे जिन्होंने दस घोड़ों की बलि दी थी? तो वो थे भगवान ब्रह्मा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है? तो वो होता है परमवीर चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई पैसेज फ्रॉम इंडिया किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो ये जो पुस्तक है इसको लिखने वाले हैं इस्माइल मर्चेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है पांच जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो ये करने वाले हैं sir Frank Whittle. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा सोशल मीडिया नेटवर्क सार्वजनिक रूप से सूचीबद्ध कंपनी नहीं है? यानी कि ट्विटर, फेसबुक, वेइबो, कोरा, इसमें से क्या नहीं है? तो देखिए जो कोरा है वो सोशल मीडिया नेटवर्क के रूप में सार्वजनिक रूप से जो है सूचीबद्ध नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वनों से आच्छादित है? तो कहाँ जो है वन से भरा हुआ है? देखिए केरल, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से हम देखते हैं तो मध्य प्रदेश जो है सबसे घना जो है यहाँ पर वन क्षेत्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो डैश फिनलैंड की आधिकारिक मुद्रा है। तो फिनलैंड की मुद्रा क्या है? तो फिनलैंड की मुद्रा है यूरो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी रेखा, यहाँ मैं ऊपर कर लेती हूँ, चलिए कौन सी रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण करती है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है रेड क्लिफ लाइन, ठीक है। तो देखिए मैकमोहन रेखा की अगर मैं बात करूं तो ये भारत और चीन के बीच है, ठीक है। वहीं पे अगर बात करें मेडिसिन लाइन की तो ये किसके बीच है? तो आप इसको याद कर ले, कनाडा और यूके के बीच है, ठीक है। और उसके बाद डुरंड रेखा ये किसके बीच है? तो ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच है, ठीक है। आ, ये, ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच है। तो यहाँ आपको इसका भी आंसर पता चल गया कि जो भारत और पाकिस्तान के बीच की जो सीमा रेखा है उसको रेड क्लिफ लाइन कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्योंगयांग किस देश की राजधानी है? तो प्योंगयांग जो है उत्तर कोरिया की राजधानी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राज्य अमेरिका का एक राज्य नहीं है? तो यहाँ जो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से आप बताइए कि संयुक्त राज्य अमेरिका का एक राज्य नहीं है। तो पहले अगर राज्य की बात कर ले तो देखिए न्यूयॉर्क है, मिनेसोटा है, लुइसियाना है, लेकिन अटलांटा जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका का नहीं बल्कि जॉर्जिया की राजधानी है, ठीक है। ये जॉर्जिया की राजधानी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्षद्वीप के लोग मलयालम के अलावा कौन सी भाषा बोलते हैं? तो ये जो है महल भाषा बोलते हैं। तो महल या फिर इसको हम माही भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन में आपको महल लिखा हुआ है तो इसलिए मैं महल बता रही हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। शिवाजी के छोटे पुत्र का नाम बताइए जो तीसरे छत्रपति भी थे। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो उसका ना, उनका नाम था राजा राम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईसवां हमारा क्वेश्चन है, डैश ओडिशा का एक प्राचीन लोक नृत्य है। तो ओडिशा का नृत्य कौन सा है? इसमें से घमूरा। घमूरा जो है या फिर घुमरा कह लें, ये एक प्राचीन लोक नृत्य है जिसकी उत्पत्ति जो है वो उड़ीसा में हुई है। प्राचीन अगर पौराणिक ग्रंथों के अनुसार अगर बात करें तो ये जो घमूरा नृत्य है ये देवताओं और राक्षसों का युद्ध नृत्य माना जाता था। तो ये जो है देवताओं और जो राक्षस होते थे उनका युद्ध में किया गया नृत्य माना जाता था, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के राष्ट्रपति का वेतन प्रति माह कितना है? तो भारत के जो राष्ट्रपति हैं वो प्रति माह पाँच दशमलव नौ लाख रुपए कमाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत अपने वार्षिक नारियल उत्पादन में डैश और इंडोनेशिया के बाद तीसरे स्थान पर है। तो तो भारत जो है नारियल उत्पादन में फिलीपींस और इंडोनेशिया के बाद जो है भारत का तीसरा स्थान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हस्तलिखित संविधान पर 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के दो सौ चौरासी सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे, जिसमें डैश महिलाएं भी शामिल थी। यानी कि जिन दो सौ चौरासी लोगों ने हस्ताक्षर किया था उसमें महिलाओं की संख्या कितनी थी? तो इसमें जो है महिलाओं की संख्या पंद्रह थी। और उस समय जो हमारे देश के राष्ट्रपति थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, काकोरी ट्रेन डकैती की कल्पना राम प्रसाद बिस्मिल और डैश ने की थी। तो किस किस के द्वारा जो है ये आ, किया गया था? तो ये अशफाक उल्ला खान और राम प्रसाद बिस्मिल, ये दोनों इस ट्रेन डकैती में थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बगरू डैश में हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग के प्रसिद्ध केंद्रों में से एक है। तो ये कहाँ पर है? तो ये है राजस्थान में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, आरबीआई द्वारा निर्धारित वर्तमान नगद आरक्षित अनुपात डैश प्रतिशत है। तो ये कितने प्रतिशत है? तो ये चार दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा महल का निर्माण सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में महाराजा डैश द्वारा किया गया था। तो हवा महल का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? तो ये कराया गया था सवाई प्रताप सिंह के द्वारा। नेक्स्ट है, वर्तमान संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस किस देश के प्रधानमंत्री थे? तो ये पुर्तगाल के प्रधानमंत्री थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्घाटन के बाद लखनऊ के एकाना क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच भारत और डैश के बीच खेला गया टी ट्वेंटी मैच था। तो ये किस किस के बीच खेला गया? तो ये भारत और वेस्ट इंडीज के बीच खेला गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, 2022 एशियाई खेलों की मेजबानी डैश द्वारा की जाएगी। तो ये की जाएगी चीन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के थल सेनाध्यक्ष का नाम बताइए जिन्होंने 31 दिसंबर 2016 को पदभार ग्रहण किया।
तो ये थे जनरल विपिन रावत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवंबर 2018 में तैंतीसवां आशी एशियन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था सिंगापुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कौन सा अंग इंसुलिन उत्पन्न करता है? तो ये है अग्नाशय। अग्नाशय में जो है इंसुलिन उत्पन्न होता है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी अधातु है जो कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में रहती है? यानी अगर यहाँ जो है कौन सी धातु है जो कमरे का अगर टेम्परेचर हो तो उसमें ये तरल में रहेगी, तो वो है ब्रोमीन। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाणु त्रिज्या सबसे छोटी होती है? तो ये होती है क्लोरीन की। चलिए नेक्स्ट है, C H three C double O C H two C H three ये किसका सूत्र है? तो ये सूत्र है एथिल एनोएट का, इथेनोएट का, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पर जो है अब आपका मैथ्स का क्वेश्चन शुरू हो रहा है। तो यहाँ तक ही जो है हमारा जीके के क्वेश्चंस थे। हाँ, हम केवल जीके के क्वेश्चंस कर रहे हैं, तो यहाँ मैं वही बताऊंगी। तो आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और चैनल पे नए हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। आपको कोई अन्य जानकारी चाहिए तो वह भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। धन्यवाद।